How to cook rice. अब आप कहेंगे चावल बनाना भी सीखना पड़ेगा। बिल्कुल सर, चावल उबालना भी सीखना है। क्यों? क्योंकि एक बेस कुकिंग होती है। चावल दो तरह से उबाले जाते हैं, एक होता है absorption method और दूसरा होता है ड्रेन आउट मेथड। ऑब्जर्वेशन जो मेथड होता है आमतौर पे हम उसको करते हैं घर पे, उसका भी एक तरीका है जो हम कई गलतियां करते हैं। जो ड्रेन आउट मेथड है वो रेस्टोरेंट और होटलों में इस्तेमाल किया जाता है। कई बार ऐसा होता है कि चावल हमने खा लिया तो हमको काफ़ी भारी महसूस होता है। अगर आप ये मेथड अपनाते हैं तो चावल हल्का लगेगा क्योंकि उसमें से काफ़ी स्टार्च निकल जाता है। कैसे हैं मेरे स्वाद के मित्रों, मैं Chef Bhupi आपका स्वागत करता हूं अपनी Honest Kitchen में। स्टीम राइस यहाँ पे हम दो तरीके से बना रहे हैं, तो दो तरीके से हम अलग-अलग इनको वॉश करेंगे और सोक करेंगे। तो एक कप मैंने यहाँ पे ले लिया है और उसी तरह से एक cup basmati long grain rice यहाँ पे ले लिया है। तो सबसे पहले चावलों को अच्छी तरह से वॉश करना है, लेकिन हल्के हाथों से। जो बासमती चावल होता है बहुत ही नाजुक होता है, तो हल्के हल्के हाथों से इनको वॉश कीजिए। जितना भी इसके ऊपर जो पाउडर होता है, एक्स्ट्रा स्टार्च होता है, वो निकल जाएगा। राइस को धोने का मेथड हम दो से तीन बार इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे दो तीन बार धो दिया है देखिए, और अच्छी तरह से चावल हमारे धुल गए हैं। अब यहाँ पर हम इनको सोक करेंगे। कितनी देर सोक करना है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई भी basmati rice हो, बीस से तीस मिनट, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं। तो ये देखिए तीस मिनट के बाद में इसमें हल्की सी सफ़ेदी भी आपको दिखाई देने लग जाएगी। तो पहला मेथड हम इस्तेमाल कर रहे हैं। तो यहाँ पे पानी उबाल दिया है, पानी में उबाल आ गया है, ठंडा नहीं उबाल आ गया है। तो पहले मेथड में जहाँ पे हम ड्रेन आउट मेथड से इस्तेमाल कर रहे हैं, सारा चावल यहाँ पे डाल देंगे। चावलों को उबालते टाइम आप नमक डालना चाहें तो डाल सकते हैं, आपकी इच्छा पे डिपेंड करता है। अब यहाँ पे डालूंगा मैं छोटा सा नींबू का रस, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं। नींबू का रस इसलिए डाल रहा हूँ, इससे क्या होगा, चावलों में एक सफ़ेदी आएगी। आप चाहें तो इसकी जगह विनेगर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। हल्का सा हिलाना है, बबल्स बहुत बड़े-बड़े नहीं होने चाहिए, हल्के हल्के बबल्स आने चाहिए, वरना चावल टूट जाएगा। और इसको बिल्कुल भी स्टर नहीं करना है, ये नहीं कि लगातार इसको हलवे की तरह घोंटे जा रहे हो तो चावल सारा टूट जाएगा। अब बारी आती है चावलों को पहचानना कि ये परफेक्टली कुक हो चुके हैं। तो चावलों को आप तोड़ेंगे टूट जाएगा और दिखने में भी ऐसा लगेगा जैसे कि ये पक गया है, बड़े-बड़े हो जाते हैं तुरंत ही। लेकिन आप उंगली और अंगूठे से इसको दबाइए, अगर वो मैश हो रहा है, बहुत तेज़ी से मैश नहीं होना चाहिए, हल्का सा मैश होना चाहिए, इसका मतलब कि वो कुक हो गया है परफेक्टली। देखिए यहाँ पे दब नहीं रहा है, मतलब खड़ा है, तो इसका मतलब यहाँ पे दो मिनट और मैं करूँगा। दो मिनट के बाद दोबारा चेक करते हैं।
डेढ़ से दो मिनट हमने और पकाया, उसके बाद में फिर चेक करते हैं और ये देखिए चावल हल्का सा यहाँ पे दब रहा है। इसका मतलब कि चावल हो चुका है। पूरी तरह से मैश नहीं होना चाहिए, पूरी तरह से मैश हो गया तो और ज़्यादा कुक हो जाएगा, फिर और ज़्यादा मैश हो जाएगा, इसलिए हल्का सा खड़ा, मतलब 80 टू 90 परसेंट। और फटाफट से ड्रेन आउट कर लीजिए, क्योंकि उस पानी में नहीं रखना है, वरना चावल पानी पी जाता है। और उसके बाद में ये देखिए, ये जो पानी है इसके अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में स्टार्च होता है, तो ये सारा स्टार्च निकल चुका है जितना भी एक्स्ट्रा था। अब ये जो चावल हम खाएंगे इसको खाने में हमको काफ़ी हल्का लगेगा। उबले हुए चावल को एक से दो बार शेक कर दीजिए, मतलब ऊपर नीचे कर दीजिए, जिससे कि ओवर कुकिंग ना हो नीचे वाले चावलों की। तो यहाँ पे पहला मेथड हो गया कंप्लीट। अब बढ़ते हैं दूसरे मेथड की तरफ, और अब बना रहे हैं हम दूसरा मेथड, एब्जॉर्ब मेथड। इसके अंदर जितना हम पानी डालेंगे वो सारा पानी चावल एब्जॉर्ब कर लेगा। तो एक कप राइस हमने इस्तेमाल किया था, तो हमको इस्तेमाल करना है डेढ़ से दो कप। अब डेढ़ से दो कप क्यों कहा? क्योंकि कई बार राइस का नेचर पे डिपेंड करता है कि वो कितना चावल पानी पीता है। तो आपको फर्स्ट टाइम देखना होगा कि कितना पानी पी रहा है, उस हिसाब से आपको सेकंड टाइम में उन चावलों को प्रोसीड करना होगा। हमारे पहाड़ियों में जब भात बनाया जाता है तो इस तरह से नापा जाता है, उंगली डाल के। पहली जो निशान है वहां तक पानी आना चाहिए, आपका राइस बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। वैसे आमतौर पे जो basmati rice होता है उसमें इतनी ही ज़रूरत होती है पानी की। तो अब इसको लगाना है ढक्कन, और ढक्कन लगभग पाँच से आठ मिनट, उतनी देर में इसमें बॉयल आ जाएगा। तो पानी बाहर निकलेगा भाप के रूप में। तो गैस गंदा ना हो तो आप लिड को साइड में रख दीजिए, जिससे कि पानी बाहर ना निकले। फिर पाँच से सात मिनट और पकाना है, और उसके बाद में जो एक्स्ट्रा पानी था सब उड़ जाएगा। अब इसको आप अच्छी तरह से लिड लगा दीजिए। और पानी की क्वांटिटी यहाँ पे कम हो गई है, इसलिए गैस को आप बिल्कुल डाउन कर दीजिए, तेज भी नहीं होनी चाहिए, मीडियम नहीं होनी चाहिए। तो पाँच से छः मिनट और पकाया, उसके बाद में बंद कर दीजिए, लेकिन छेड़ना नहीं है, छेड़ेंगे हम पाँच से सात मिनट के बाद में। तो ये देखिए हमारा पहला मेथड जिसमें हमने ड्रेन आउट कर दिया था पानी को, तो एक एक चावल अलग-अलग हो गया। इस चावल को आप किसी भी टॉस चावल, जैसे कि आप मटर पुलाव बना रहे हैं या fried rice बना रहे हैं, तो उसमें इस्तेमाल कीजिए, बहुत अच्छा बनेगा। और ये रहा हमारा एब्जॉर्ब मेथड, इसके अंदर सारा पानी एब्जॉर्ब कर लिया। तो यहाँ पे पहली बार जब खोलते हो तो उसके बाद में हल्का सा ऊपर उठाइए, जिससे कि नीचे का चावल ऊपर की तरफ आ जाएगा और जो उसकी एक्स्ट्रा कुकिंग है वो वहीं पर रुक जाएगी। मैंने आमतौर पे देखा है कि बेचारे चावल को कुकर में पका दिया जाता है सीटी मार के। ये तो वैसे ही इतना सॉफ्ट है, इसको कुकर में सीटी मारने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ऐसे ही पका लीजिए किसी भी खुले बर्तन में, आराम से चावल पक जाएगा। और ये देखिए जो सेकंड मेथड था एब्जॉर्ब, उसके अंदर भी चावल खिला खिला बना है, चिपका हुआ बिल्कुल भी नहीं बना है। दोनों ही मेथड बेस्ट हैं, जो आपको अच्छा लगता हो वो वाला मेथड आप अपना सकते हैं।
तो यहाँ पे हमने दोनों चावलों को एक साथ रख दिया। ये है सेकंड मेथड वाला, मतलब एब्जॉर्ब वाला। तो यहाँ पे सारा पानी एब्जॉर्ब हो गया था, तो यहाँ पे चावलों में हल्का सा चिपचिपापन महसूस होगा आपको, लेकिन ये चावल खाने में ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं। और ये है ड्रेन आउट वाला, जो होटल रेस्टोरेंट में इस्तेमाल किया जाता है। ये ज़्यादा सफ़ेद लग रहा होगा आपको। कैसी लगी आपको आज बेसिक कुकिंग तो ज़रूर बताना, अच्छे लगे तो लाइक करना। फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ में। जय हिंद।